तो हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आईफोन 12 आज आईफोन 15 आ चुका है और क्योंकि मेरे कोर्स में मैं ये ऐड कर रहा हूँ और आईफोन 15 प्रो की कुछ बेसिक जानकारियाँ। इसके साथ मैंने अभी ये सोचा है कि मैं 13 और 14 के अंदर जो जो सॉल्यूशंस हैं वो सॉल्यूशंस आपको कोर्स में प्रोवाइड करा करा सकूँ। तो उसके लिए बस थोड़ा सा समय चाहिए वो ऐड करने के लिए। तो चलिए सबसे पहले हम बोर्ड की बात करते हैं। आईफोन 15 बोर्ड में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा, कौन-कौन सी आईसी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, थोड़ी आईसी डिटेलिंग अपन कर लेते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये आईफोन 15 प्रो है जिसका ये बेसिकली लॉजिक बोर्ड है, जिसको हम अपर बोर्ड बोलेंगे। ये ये भी अपर बोर्ड का बैक साइड है जिसमें सीपीयू लगा हुआ है। अगर हम बात करें, ये हमारा मेन सीपीयू है ए सत्रह सीपीयू, ठीक है। उसके बाद ये लोअर बोर्ड है ए फिफ्टीन प्रो का, जिसके अंदर आर एफ, इसको आर एफ बोर्ड भी बोलते हैं। इसके अंदर वाईफाई, बेस बैंड, ट्रांससीवर, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। और <clears throat> ये हमारे सबसे बैक बोर्ड है लोअर बोर्ड का, जिसके अंदर एन एफ सी कंट्रोलर और आपका वायरलेस कनेक्टर होता है। सो चलो थोड़ी डिटेलिंग लेते हैं और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी एक अच्छा रहेगा क्योंकि इस वीडियो से माध्यम से आप आईफोन की पीसीबी को जानेंगे और जिनको नहीं पता है वो वीडियो देख सकते हैं। बाकी जिनको और जानकारी लेनी है तो वो कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। कोर्स की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी या डाउनलोड कर लें asiatelecom iPhone master course Android में जाकर। चलिए, पहला जो आपको ये कनेक्टर दिखाई दे रहा है, ये जो कनेक्टर है, आप अगर मैं ये वाली बात कनेक्टर की बात करूँ तो ये कनेक्टर आप देख सकते हैं जूलियट लिखा हुआ है। ये है board to board infrared camera, ठीक है, जो फेस आईडी के लिए यूज़ किया जाता है। ये फेस आईडी के लिए कैमरा कनेक्टर है बेसिकली, ओके। अगर इसमें कुछ प्रॉब्लम आएगी तो फेस आईडी का प्रॉब्लम आपको आएगा। दूसरा, अगर हम बात करें, ये जो कनेक्टर आपको दिखाई दे रहा है, नोटिस कीजिए, ये वाला कुछ कनेक्टर आपको दिखाई दे रहा है, ये कनेक्टर जा रहा है फ्रंट कैमरा। तो बेसिकली इसकी वजह से आपको नो फ्रंट कैमरा, अगर आपका फ्रंट कैमरा किसी भी प्रकार से ब्लर है, नहीं चल रहा है या ब्लैंक है, ठीक है, तो आपको ये कनेक्टर का जी आर्ट्स और वोल्टेज और उसकी सप्लाई पे ध्यान देना है। और रिबूट क्यों होगा, क्योंकि बेसिकली यहाँ पर आपको आई टू सी सप्लाई देखने को मिल सकती है, ठीक है। फिर इसके बाद में हम जाएंगे तो इसके बाद में ये जो कनेक्टर आपको दिखाई दे रहा है, ये कनेक्टर आपको यहाँ पर receiver plus upper antenna connector देखने को मिलेगा। मतलब नो रिसीवर स्पीकर, अगर इस कनेक्टर से प्रॉब्लम आई तो no receiver speaker connector, no service मतलब क्योंकि इसमें अपर एंटीना कनेक्टेड है तो phone call fail, call fail, basically आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, ठीक है। और इसके साथ ये जो एक आईसी लगी हुई है तो इसके साथ ये जो आईसी लगी हुई है, ये आईसी में बेसिकली प्रॉब्लम जाएगी आपको सेंसर्स की आईसी है, एस्केलरेशन या जायरो सेंसर, जैसे आप no acceleration screen auto rotate, जैसे अपन अपन लैंडस्केप और पोर्ट्रेट करते हैं ना, तो ये वाली प्रॉब्लम इससे आपको जा सकती है। और जैसे अपन गेम खेलते हैं तो गाड़ी इधर से उधर हो जाती है ना फ़ोन घुमाने पर, तो ये बेसिकली जायरो और एस्केलरेशन, जो एस्केलरेशन सेंसर और जायरो सेंसर की ये प्रॉब्लम आपको जा सकती है। और हाई बूटिंग भी यहाँ पर जा सकता है। अब इधर आ जाते हैं। अब इधर आपको देखने को क्या-क्या मिल सकता है। अगर मैं आपको यहाँ पर बात करूँ, ये जो एक नंबर लिखा हुआ है, ये एक नंबर आईसी आपकी, ये फेस आईडी पीएम आईसी, मतलब फेस आईडी की पावर आईसी है। तो बेसिकली अगर फेस आईडी की पावर आईसी, मतलब अगर आपको फेस आईडी के कनेक्टर में आप पावर या वो वोल्टेज नहीं मिलते हैं जो सर्किट के दौरान आने चाहिए, तो आपको इस पावर आईसी पे काम करना है, ठीक है। और अगर इनकेस आप इस कनेक्टर की अगर आप बात करें तो ये कनेक्टर आपका यहाँ पर वाइड कैमरा कनेक्टर है और एक और कनेक्टर है यहाँ पर, ये ये भी आपका वाइड है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो वाइड कैमरा कनेक्टर आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, बी टू बी, एक एस वाइड है और एक वाइड कैमरा कनेक्टर है। इस कनेक्टर इस कनेक्टर की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ है जैस्पर कैमरा कनेक्टर, ये भी आपका कैमरा कनेक्टर है बेसिकली। सो देखो आपके फ़ोन में ना काफ़ी टाइप के कैमरेज आते हैं। आईफोन में कैमरेज आपको देखना आ, या उसका नॉलेज होना ज़रूरी है, क्योंकि उसमें टेलीस्कोप कैमरा होता है, वाइड एंगल होता है, ठीक है। तो एक यहाँ पे देखो ये टेलीफोटो कैमरा, यहाँ पर ये कनेक्टर आपको देखने को मिलेगा। तो अलग-अलग यहाँ पे कैमरा को आपको यहाँ पर नॉलेज होना चाहिए, जो कि आईफोन एक्स सीरीज़ से अगर आप ये नॉलेज लें तो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। तो इतना फ़िलहाल हमने कनेक्टर के बारे में देखा और जितने तक हमने समझा कि ये वाला कनेक्टर आपका इंफ्रारेड कनेक्ट फेस आईडी का प्रॉब्लम है, ये वाला फ्रंट कैमरा का कनेक्टर है आई टू सी की सप्लाई के साथ, ये वाला ये वाला कनेक्टर यहाँ पर वाइड एंगल कनेक्टर है और ये भी वाइड एंगल, एक इसमें एस वाइड एंगल है और ये जैस्पर का कनेक्टर आपका एक कैमरा फंक्शन है। अब यह हमें सर्किट में देखना है कि ये जो कैमरा कनेक्टर है ये इसका काम क्या है। और यहाँ पे ये वाला कैमरा कनेक्टर आपका बेसिकली टेलीफोटो कैमरा कनेक्टर है। ये आईसी जो लगी है ये आपकी फेस आईडी की आईसी है और ये वाली जो आईसी लगी है ये आईसी आपकी एक्सेलरेशन जायरोस्कोप की आईसी है। अब यहाँ पर जाएंगे तो ये जो आपको आईसी देखने को मिल रही है ये आपकी ऑडियो आईसी है, ठीक है। इसमें no speaker, ringtone, microphone, phone stuck when boot. तो ऑडियो आईसी से आपको तो पता है कि आईफोन सेवन से बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती थी, आईफोन स्टक हो जाना, ठीक है। तो ये ऑडियो आईसी आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पर आपको एक sensor B to B connector देखने को मिला जिसमें proximity sensor, earpiece, no compass, face ID. तो यहाँ पर भी आपको ये सप्लाइयाँ देखने को मिलेंगी, ठीक है। अब इसके बाद में ये जो आईसी लगी हुई है, ये आईसी लॉजिक प्रोम आईसी है। अगर आप स्वैपिंग करते हैं तो ये आईसी आपको चेंज करनी पड़ेगी, दूसरे बोर्ड में रिप्लेस करनी पड़ेगी, यही आईसी लगानी पड़ेगी। अगर ये आईसी टूटती है तो आपका डाटा चला जाएगा। फिर एप्पल लोगो रिबूट इसलिए आएगा क्योंकि बेसिकली I to सी की सप्लाई होती है इसके अंदर, ठीक है। अब ये जो आईसी है ये आपकी नैंड आईसी है। नैंड में आपको आने वाले एरर नाइन फोर्टी फोर्टी फोर्टीन, तो नौ चालीस चालीस चौदह, तो ये प्रॉब्लम आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है, ठीक है। ये वाला जो कनेक्टर है, ये कनेक्टर आपका बेसिकली एक नेटवर्क कनेक्टर है, ठीक है। इसको लोअर एंटीना कनेक्टर हम बोलते हैं। तो ये कनेक्टर नो सर्विस या phone can not make phone call, no internet, मतलब इंटरनेट नहीं आ रहा है, तो आपने ये सारे कनेक्टर्स की टेस्टिंग करनी है और इस कनेक्टर की सप्लाई है। और ये जो कनेक्टर आपको दिखाई दे रहा है, ये कनेक्टर आपका डिस्प्ले प्लस टच है, तो यहाँ पर नो टच और no display, black screen, half screen, तो ये आपको देखने को मिल सकता है। अगर इस पार्ट में आएंगे तो इस पार्ट में आईफोन 15 प्रो में आप देखें तो ये वाला जो कनेक्टर है ये साइक्लोन बी टू बी, मतलब वही वॉल्यूम पावर की, ठीक है, वायरलेस, मतलब वायरलेस चार्जिंग का कनेक्टर भी यही है। तो आप देखें तो यहाँ पर नो वायरलेस चार्जिंग, तो एक वायरलेस चार्जिंग का कनेक्टर भी यहाँ पर लगाया गया है, तो मतलब उसकी सप्लाई यहाँ पे दी गई है। रिबूट, जहाँ भी रिबूट फंक्शन देखें तो समझो कि यहाँ पर आपके प्रोटोकॉल्स की सप्लाई है, वॉल्यूम और पावर की की। ये जो कनेक्टर है ये एलईडी स्ट्रोब है, जिसकी वजह से टॉर्च, एलईडी ये सारे फंक्शन चलते हैं, तो ये इसमें हाई लीकेज करंट आपको मिल, देखने को मिल सकता है। इसके बाद ये वाला जो बड़ा सा कनेक्टर है ये आपका डॉक कनेक्टर है, जिससे आपका नीचे चार्जिंग जुड़ा रहेगा टाइप सी और नो चार्ज नो साउंड, मतलब जो आपका मेन स्पीकर है, मेन माइक है, मेन आपका वाइब्रेटर है, ठीक है, हैप्टिक वाइब्रेटर जो कि जुड़ा रहेगा यहाँ से। अब इसके साथ में ये आईसी आपको देखने को मिलेगी, तो ये आपकी एक बूस्ट आईसी है। बूस्ट आईसी का नॉलेज अगर आपको नहीं है तो कोर्स लेना आपका बनता है। देखो बूस्ट आईसी बेसिकली एक तरह के वोल्टेज बनाती है, एक प्राइमरी वोल्टेज से लेकर जैसे वीडीडी मेन से लेकर एक वोल्टेज बनाती है, और इसको ये बोलती है वीडीडी बूस्ट। और ये वोल्टेज कुछ आईसीओ में एक, एक तरह से इनपुट वोल्टेज रहता है, ठीक है। तो ये आईसी भी लीकेज हो सकती है, जिसकी वजह से ऑटो रीडिंग हो सकती है। और ये आपका मेन बैटरी कनेक्टर आपको दिखाई दे रहा है। अगर इसमें प्रॉब्लम है, नो बैटरी डाटा आया, तो यही अपन को यहाँ पे काम करना है। तो यहाँ पर तो हो गया हमारा अपर बोर्ड। अब अपर बोर्ड का नीचे का साइड बी हम देखेंगे। तो पहले तो हम इस साइड देख लेते हैं।
तो इस साइड में ये जो आईसी आपको दिखाई दे रही है कैमरा की पीएमयू, ये वाली भी कैमरा की पीएमयू, तो दो कैमरे की पावर आईसी लगी है, पीएमयू वन, पीएमयू टू, तो और एक और लगी है ये, यहाँ पर आप देख रहे होंगे, और यहाँ से जॉइंट होकर ये, तो बेसिकली ये जो दो आईसी लगी है कैमरा पीएमयू थ्री, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैमरे में एलडीओ लगे होते थे, अभी कैमरे में पावर आईसी लगी है। ये आईफोन एक्स में भी लगी है, आपको बहुत सारे फ़ोनों में आईफोन एट आई एक्स इन सब में देखने को मिल जाएगी। तो अगर यहाँ कैमरा पीएमयू की बात करें तो इनका काम पावर देना होता है कैमरे कनेक्टर को। सो ये हम सप्लाई में देख सकते हैं कि कौन सी आईसी हमारे को टेलीस्कोप को दे रही है, कौन सी वाइड एंगल कैमरे को, ये सारी चीज़ें हमें सर्किट में देखनी होती हैं। ये जो आईसी है ये ultra wide band power amplifier, मतलब जिसको हम अल्ट्रा वाइड वाइड बैंड जिसको हम बोल सकते हैं ना कि हाई बैंड को ऊपर भी यहाँ पे एक अल्ट्रा वाइड बैंड होता है, ठीक है। Two G, three G, four G, five G signal unstable है, तो basically no internet no service. तो एक तरह का एक पावर एम्पलीफायर है जो यहाँ पर ये एक तरह का पावर एम्पलीफायर है जो कि यहाँ पर उन्होंने एक आईसी लगा के रखी हुई है, ठीक है। एम्पलीफाई कर रहा है जो कि सिग्नल को बूस्ट करने का काम कर रहा है। अगर ये आईसी ख़राब होगी तो सिग्नल अनस्टेबल होंगे। फिर ये आईसी आपको जो देखने को मिली है ये लाउड स्पीकर एम्पलीफायर आईसी है और रिंगर आईसी कह सकते हैं। ये आपकी एक और बूस्ट आईसी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर आप देखें तो दो बूस्ट आईसी आपको देखने को मिलेगी। अब इसके साथ में ये है आपका ए सत्रह प्रो सी पी यू और if damage, no boot, no computer connection, no camera या रिपोर्ट चालीस तेरह का error, when restore, reboot, no sound, no wifi, बहुत सारे आपको यहाँ पे आ सकते हैं। वाईफाई बेसिकली इसी के अंदर लॉक होता है, अगर वाईफाई चेंज करेंगे तो सडनली आपने सीपीयू ही लॉक रहता है, तो उसमें आप फ़िलहाल कुछ नहीं कर सकते हैं। वाईफाई शॉर्ट रहता है तो उसको ड्रिल किया जा सकता है। ये आईसी की बात करेंगे तो ये डिस्प्ले की पावर आईसी है। ये आईसी की बात करेंगे तो ये मेन पीएमयू है आपका, जो कि बक वोल्टेज और जो कि आपके सीपीयू को सारा एलडीओ और बक वोल्टेज बनाता है। ये आप बात करेंगे तो ये टॉप स्पीकर एम्पलीफायर है। दो स्पीकर एम्पलीफायर होते हैं, एक नीचे जो एक ऊपर, बेसिकली यहाँ पर लगा है। टॉप स्पीकर एम्पलीफायर है जो कि जैसे ईयर पीस आप आप बोल सकते हैं ना, ईयर पीस रिसीवर आपके वर्क कर रहे हैं। ये ए आर सी एम्पलीफायर है, एम्पलीफिकेशन आई सी है, मतलब ये आपकी वाइब्रेशन की आई सी है। और ये आई सी आपकी मेन चार्जिंग आई सी है, तो यहाँ पर आपकी चार्जिंग आईसी यहाँ लगाई गई है। और ये आपकी टाइप सी कंट्रोलर आईसी है, क्योंकि अब इसमें टाइप सी आ गया है तो आप इसको कह सकते हैं, और यूएसबी आईसी कह सकते हैं, तो टाइप सी कंट्रोलर आईसी है। और ये आईसी आपकी यूएसबी रिपीटर है, तो बेसिकली कंप्यूटर से कनेक्ट नहीं हो रहा है या फिर फास्ट चार्जिंग स्विच नहीं हो रहा है, तो वही फास्ट चार्जिंग एक आईसी जैसे आपको पहले मिलती थी यूट्यूब के साथ में, ठीक। तो ये रहा आपका अपर बोर्ड। अब बात करते हैं लोअर बोर्ड की।
लोअर बोर्ड की बात करेंगे तो ये वाला जो कनेक्टर है ये 5G का कनेक्टर है। अगर आपका कनेक्टर सही से नहीं लगा होगा तो 5G के सिग्नल वीक आएंगे। ये जो आईसी है ये आपकी डाइवर्सिटी मॉड्यूल है, हाई, यहाँ पे लिखा ना अल्ट्रा हाई बैंड मॉड्यूल, तो two G, three G, four G signal unstable कर सकता है। ये जो छोटी छोटी जो आईसियाँ हैं यहाँ पर आप दिख रही हैं, ये वाली आईसी आपको हाई बैंड रिसीविंग डाइवर्सिटी जो कि डीआरएक्स की आईसी होती है जो कि रिसीविंग करती है। ये आईसी आपकी एनएफसी कंट्रोलर है, NFC controller, NFC primary, basically इसकी वजह से आप देख सकते हैं कि रिपोर्ट 56 का एरर यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। फिर यह वाला आईसी जो आपका ये बेसबैंड पीएमयू है और ये आपका ट्रांसरिसीवर है, जैसे उसमें डब्ल्यूटीआर होता है ना हमारे फ़ोनों में एंड्रॉयड में, वैसे ये ट्रांसरिसीवर है। इसके वजह से भी no I M E I, no baseband, no firmware, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं। और ये आईसी जो एक तरह का पीएफओ को पावर आईसी, थ्री जी और फोर जी पीएफओ की पावर आईसी है, जैसे क्यू ई टी, जैसे ए पी टी मॉडुलेटर होते हैं उस तरह से। और ये है mid high band, so basically amplify IC है थ्री जी और फोर जी, क्योंकि मिड और हाई बैंड के सिग्नल के लिए एम्पलीफिकेशन के लिए यहाँ पे बनाई गई है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो आईसी है ये वाईफाई ब्लूटूथ मॉड्यूल है, मेन वाईफाई ब्लूटूथ मॉड्यूल है। ये IC LED strobe driver IC है और ऊपर कनेक्टर था, यहाँ पे आईसी है। और ये आपकी बेसबैंड सीपीयू है। तो आप देखें यहाँ पर ये बेसबैंड का पीएमयू है, पावर है, और ये बेसबैंड का सीपीयू है, बराबर। मैंने हो सकता है इसको बेसबैंड सीपीयू बोल दिया हो। ये बेसबैंड का पावर है, ये पावर भी ये जो यहाँ पे जो ये आपको कॉइल दिखाई दे रहा है ना, इस कॉइल के माध्यम से है, इसको बग देता है, फिर एलडीओ बनाते हैं इस तरह से, ठीक है। तो आप देखें तो ये आपका बीबी सीपीयू है और ये आपका पीएमयू है। तो ये बेसबैंड पावर है जिसकी वजह से नो आईएमईआई या सिम कार्ड नॉट रीड, तो ये सारे आपके प्रॉब्लम यहाँ पर आपको देखने को मिल सकते हैं। अब ये वाला जो आईसी है ट्रांसरिसीवर है, तो यहाँ पर बेसिकली ट्रांसरिसीवर भी आपकी अलग-अलग होती है, ट्रांसरिसीवर वन, ट्रांसरिसीवर टू, जिसको हम स्मॉल ट्रांसरिसीवर या बिग ट्रांसरिसीवर कहते हैं। तो अलग-अलग ट्रांसरिसीवर यहाँ पे लगी होती है। नेटवर्क सेक्शन बहुत कॉम्प्लिकेटिव होते हैं, पर एक बार समझ में आया तो बहुत अच्छे से बनते हैं। मैंने आईफोन सिक्स से नेटवर्क सेक्शन बहुत डीप लेवल पे समझाया है, आप इसको कोर्स में पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आप देखें तो लो बैंड एम्पलीफाई आईसी है, थ्री जी फोर जी से सिग्नल वीक हो सकते हैं, इसकी वजह से ये अल्ट्रा हाई बैंड की एम्पलीफिकेशन आईसी है। और ये आईसी आपकी वही पावर थ्री जी फोर जी की पावर सप्लाई है। और एक यहाँ पर वायरलेस चार्जिंग आईसी दी है जो कि मेन आईसी है, आप देख सकते हैं। और ये इसके वायरलेस चार्जिंग कैपेसिटर्स जो सीरीज़ में होते हैं। तो और ये आपका मेन सिम कार्ड।
अब यहाँ पर बात करें तो ये एक एनएफसी प्राइमरी एक और कंट्रोलर दिया हुआ है। मतलब देखो एनएफसी प्राइमरी कंट्रोलर दो दो तरीके से दो तर, दो दिए हैं, एक यहाँ पर भी दिया हुआ है ये और एक यहाँ पर भी दिया हुआ है। इसके साथ में अल्ट्रा हाई बैंड एम्पलीफिकेशन एक एक और यहाँ पे पीएफओ यहाँ पे डाला हुआ है। और ये जो आईसी है ये wireless charging connector, main charging connector इसी से जुड़ा होता है। तो और ये जो जितने भी आपके पॉइंट हैं इनकी डिटेलिंग में आगे लेके आऊँगा, तो कौन से पॉइंट में क्या क्या आप टेस्टिंग पॉइंट यहाँ पे देख सकते हैं। इससे आप अपना डीएसओ लगाकर आप अपनी फ्रिक्वेंसी नाप सकते हैं, बेसिकली वोल्टेज चेक कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ बी बैट, कुछ वीडीडी, ये भी आपको पॉइंट मिलेंगे, टच के मिलेंगे। यहाँ पर जनरली आपको टच के देखने को मिलेंगे, आपको यहाँ पर डिस्प्ले के देखने को मिलेंगे, यहाँ पर आपको आर एफ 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 ई या फिर जो भी नेटवर्क से रिलेटेड पॉइंट है वो देखने को मिलेंगे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। तो ये था आईफोन 15 प्रो आईसी की डिटेलिंग। आई होप कि आपको अच्छी लगी हो और इससे ऊपर अगर जानकारी चाहिए तो कोर्स परचेज़ कीजिए। Thank you.